आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट, प्रश्न है पोलीइथाइलीन ग्लाइकोल्स किस प्रकार के अपमार्जक को प्राप्त करने के लिए करते हैं? ठीक है, और यहाँ पे देखिए विकल्प दिया गया है धनायनी अपमार्जक, दूसरा ऋणायनी अपमार्जक, तीसरा आयनिक अपमार्जक और चौथा जो है साबुन। ठीक है, तो देखिए अगर हम लोग बात करें पोलीइथाइलीन ग्लाइकॉल का, तो इसके लिए इसका सूत्र हम लोगों को जानना चाहिए। क्या होता है पोलीइथाइलीन ग्लाइकॉल का मतलब क्या हुआ कि एक तो आपका OH लगा हुआ होगा और OH से और क्या लगा हुआ होगा, तो हम लोग यहाँ पे करते हैं ये आपका CH2, फिर आपका CH2 और फिर यहाँ पे एक ऑक्सीजन परमाणु, और ये हुए, लगे हुए रहेंगे एन टाइम। ठीक है, और इससे फिर क्या लगा हुआ रहेगा CH2, फिर CH2 और फिर OH। ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं पोलीइथाइलीन ग्लाइकॉल। अब इसका हम लोग किस प्रकार के अपमार्जक के लिए करते हैं, तो जैसे मान लीजिए हम लोगों के पास क्या है, स्टीयरिक अम्ल है, जैसे CH3, ठीक है, और क्या होता है तो ये CH2 को हम लोग कितनी बार लिखेंगे, 16 बार, और इसके साथ में क्या रहेगा, अम्ल है तो C double O H, तो ये स्टीयरिक अम्ल हो गया। अब जब हम लोग इसका क्या करते हैं, निर्जलीकरण कराते हैं, यानी कि जल को बाहर निकालेंगे, तो ये क्या बना लेता है, ये बना लेगा फिर CH3, है ना, और फिर यहाँ पे हम लोग लिख दें CH2 को 16 बार, और फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा ये C double O, C double O, फिर क्या हो जाएगा ये आपका CH2, फिर यहाँ पे मैं लिख देता हूं CH2 और O, और ये कितनी बार था तो N समय, और उसके बाद हम लोग क्या लिख देंगे CH2, CH2OH। ठीक है, तो देखिए इसमें कोई भी आयन नहीं है, यह एक अपमार्जक है लेकिन कोई भी आयन नहीं है। ठीक है, तो हम लोग क्या कहेंगे, धनायनी अपमार्जक भी गलत हो गया, ऋणायनी अपमार्जक भी गलत हो गया, आयनिक अपमार्जक भी गलत हो गया। तो जो अब बन सकता है वो क्या बन सकता है, तो ऐसे अपमार्जक जिसमें आयन ना हो, जैसे कि हम लोग साबुन बोल सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग लिख दें यह, यह नॉन आयनिक, आयनिक अपमार्जक, अपमार्जक या हम लोग क्या ले सकते हैं, साबुन बनाने में किसकी बात हो रही है, तो पोलीइथाइलीन ग्लाइकोल्स की, ठीक है, बनाने में प्रयोग होता है, ठीक है, प्रयोग होता है। तो हम लोगों का उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर हो गया चौथा विकल्प, ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।